तो आज हमारा क्वेश्चन है मल्टीप्लाई बाय सुटेबल अरेंजमेंट। हमें मल्टीप्लाई तो करना है लेकिन सुटेबल अरेंजमेंट मतलब इजी वे में करना है कि किससे हमारा इजी वे। अगर मैं इन सबको मल्टीप्लाई करूँ ट्वेंटी इतना, तो हम देख रहे हैं यहाँ ट्वेंटी इंटू ये और इसको कर देंगे, देखो ट्वेंटी इंटू फाइव कर देंगे, ठीक है, और इंटू, ठीक है, और एट इंटू सेवन। उससे क्या होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ये कितना होता है, हंड्रेड हो जाए, इससे ईजी हो गया। अब हंड्रेड आ गए तो एट सेवन जो कितना होता है, एट सेवन जब फिफ्टी सिक्स। अब जब आप इनको इंटू करोगे तो ये फिफ्टी सिक्स हंड्रेड आ गए। तो इजी वे में हमारा क्या आ गया, क्वेश्चन आ गया। तो यही हमें ट्रिक देखनी कि किससे हमारा जीरो जीरो आ जाए। ओके, अब यहाँ देखो ट्वेंटी फाइव, यहाँ भी बिल्कुल ये इजी आ रहा, twenty five, twenty five into four करेंगे और फिर into five hundred ninety eight कर देंगे। अब ट्वेंटी फाइव जब <clears throat> ट्वेंटी फाइव फोर जब कितना होता है, हंड्रेड हो जाता। अब हमारा बिल्कुल इजी हो गया, नाइन नाइन्टी एट है, तो इसको अगर करेंगे तो कितना फाइव नाइन एट और दो जीरो लगा दो पीछे, ये हमारा मल्टीप्लीकेशन हो गया। ओके, अब इसमें देखना है लेकिन हमें कि हमें कहाँ से जीरो मिले। अगर मैं देखूँ फिफ्टीन एट जा तो बिल्कुल नहीं होता, फिफ्टीन फोर जा भी नहीं होता, तो हम क्या करें ट्वेंटी फाइव इसको करेंगे, इसको इसमें मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई अब आगे देखो मल्टीप्लाई में कोई रूल्स नहीं होता, फोर इंटू फाइव करो या फाइव इंटू फोर करो, आपका आंसर सेम आएगा। इसलिए हम क्या करेंगे ट्वेंटी फाइव इंटू एट कर देंगे, ओके, वो इंटू फोर्टी इंटू फिफ्टीन। अब इससे क्या होगा, फाइव फोर जे फाइव एट फाइव जे कितना होता, फोर्टी होता, एट टू जा सिक्सटीन और फोर क्या रही थी टू हंड्रेड हो गई, ये सिंपल। और यहाँ फोर फाइव जे कितना होता ट्वेंटी, फोर वन जा फोर, और ये क्या हो जाए सिक्स हो जाएगा, और ये जीरो सिक्स हंड्रेड, ठीक है। अब ये इजी हो गया। अब देखो इन दोनों करो, ट्वेल्व टू जा कितना होता, ट्वेल्व टू जा ओ सिक्स टू जा, sorry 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 six two जा कितना होता ट्वेल्व, कितने जीरो वन टू, तो ये जीरो और टू यहाँ ये जीरो, तो हमारा आंसर कितने इजी में आ गया। ऐसे हम यहाँ देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ देखो आप ये सिक्सटी है या टू है, तो हम यहाँ पे two into sixty into two eight six seven कर सकते हैं, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा into two eight six seven. अब यहाँ पे हमें पूरा पूरा डिवाइड मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हम क्या करेंगे two eight six seven into two, two seven जा कितना होता फोर्टीन, टू एट टू सेवन जा फोर्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, थर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, सेवनटीन, टू टू जा फोर, एक फाइव, वन का seven six eight two, four ten हो जाएगा, six six twelve thirteen fourteen हो जाएगा, थर्टीन फोर्टीन हो जाएगा, ये थ्री, तो थ्री फोर फोर जीरो फोर और ये वाला जीरो हमने यहाँ लगा लिया, ये हमारा मल्टीप्लिकेशन हो गया।